नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में स्वच्छ सर्वेक्षण 2021 की रैंकिंग जारी की गई है और यहाँ से आगे आने वाले सभी एग्जाम में एक प्रश्न पूछे जाएंगे। ये रैंकिंग कब जारी की गई है तो 20 नवंबर 2021 को ये रैंकिंग जारी किया गया है, स्वच्छ सर्वेक्षण 2021। ये जो रैंकिंग है किसके द्वारा जारी किया गया है तो जारी किया गया है आवास एवं शहरी मंत्रालय के द्वारा जारी किया गया है। टोटल आपको इसमें याद रखना है कि कितने शहर भाग लिए थे तो तैंतालीस सौ आपके बीस शहरों ने भाग लिया था और कितने लोगों ने शामिल हुए इसमें जो सर्वेक्षण है तो चार पॉइंट दो करोड़ लोगों ने स्वच्छ सर्वेक्षण 2021 में भाग लिया। और कितने दिन लगे सर्वेक्षण करने में तो 28 दिन लगते हैं सर्वेक्षण करने में। और इस रिपोर्ट को जो है दो श्रेणियों में आपके बनाया गया है। पहला श्रेणी है कि 10 लाख से अधिक आबादी वाले शहर और दूसरा आपके है कि 10 लाख से कम आबादी वाले शहर का रैंकिंग बनाया गया है। यहाँ पर भी देखिए लिखा गया है कि ये जो रैंकिंग किसके द्वारा जारी किया गया है और इसमें बताया गया है कि जो सिटी है तैंतालीस सौ बीस सिटी आपके भाग लिए हैं, लेकिन रैंकिंग कितने सिटी को दिया गया है तो तीन सौ बयालीस सिटी को आपकी रैंकिंग दी गई है, ठीक है। और इसमें आपको याद रखना है जो सिटी होते हैं, जो शहर होते हैं, उन्हें स्टार में रैंकिंग दिया जाता है, five star, three star, one star में रैंकिंग प्रदान किया जाता है। उसके बाद आपको याद रखना है कि जो स्वच्छ सर्वेक्षण 2021 है यह पहली बार कब किया गया था तो पहली बार 2016 में किया गया था। कब किया गया था? 2016 में। और उस समय कितने सिटी ने भाग लिया था तो उस समय आपके तिहत्तर शहरों ने भाग लिया था, जबकि दो जो 2021 में रैंकिंग किया गया उसमें आपके तैंतालीस सौ बीस सिटी ने भाग लिया है। और रैंकिंग कितने सिटी को दिया गया है तो तीन सौ बयालीस सिटी को आपको रैंकिंग प्रदान किया गया है, ठीक है। उसके बाद आपको याद रखना है कि 10 लाख से अधिक आबादी वाला शहर में जो है पहला स्थान किस शहर को मिलता है तो 10 लाख से अधिक आबादी वाला में जो शहर है उसमें पहला स्थान पाँचवीं बार टॉप करता है Indore. मध्य प्रदेश का Indore शहर जो है पाँचवीं बार टॉप करता है 10 लाख से अधिक आबादी वाला शहरों में। और दूसरा स्थान किसे मिलता है तो सूरत को मिलता है। तीसरा स्थान किसे मिलता है तो तीसरा स्थान मिलता है विजयवाड़ा को, चौथा नवी मुंबई, पाँचवा पुणे, छठा रायपुर, सातवां भोपाल, आठवां बड़ोदरा, नौवां विशाखापट्टनम और दसवां अहमदाबाद को मिलता है। जो बारहवां स्थान याद रखिएगा, जो यूपी पीसीएस वाले हैं, तो जो बारहवां स्थान मिला है लखनऊ को मिला है। याद रखिएगा लखनऊ को जो है दस लाख से अधिक आबादी वालों में बारहवां स्थान मिला है। जबकि बीपीएससी के लिए Patna, बीपीएससी के लिए Patna, तो Patna को कितना स्थान मिला है तो Patna को आपके चौवालीसवां स्थान मिला है। कितना स्थान मिला है? Patna को चौवालीसवां स्थान मिला है दस लाख से अधिक आबादी वाले शहरों में, ठीक है। उसके बाद आपको देखना है दस लाख से कम आबादी वाले शहर में पहला स्थान किसे मिला है तो जो पहला स्थान मिला है बीटा शहर को। किसे मिला है? बीटा शहर। जो बीटा शहर कहाँ पर है तो महाराष्ट्र में। दूसरा स्थान आपको मिला है लोनावाला को, तीसरा मिला है सासवड को और जो चौथा मिला है नोएडा को। याद रखिएगा जो चौथा मिला है नोएडा को मिला है दस लाख से कम आबादी वाले शहरों में रैंकिंग, ठीक है।
इसके बाद जो नेक्स्ट इस स्लाइड है, इसमें जो इम्पोर्टेंट सिटी कुछ हैं उनका कंपेरिजन करके यहाँ पर बताया गया है। तो सबसे पहले जो Indore है उसके बारे में देखिए। जो Indore है 2021 में भी पहला स्थान पर रहा था, 2020 में भी पहला स्थान पर रहा और 2019 में भी आपके पहला स्थान पर रहा। लगातार पाँच बार जो है पहला स्थान पर कौन रहा था? Indore. Indore कहाँ पर है? तो मध्य प्रदेश में स्थित है Indore. सूरत, सूरत आपके 2021 में दूसरा स्थान पर है, 2020 में भी दूसरा स्थान पर था और 2000 जो आपके 19 है उसमें आपके चौदहवां स्थान पर था। उसके बाद है विजयवाड़ा, ठीक है, विजयवाड़ा 2021 में इसे तीसरा स्थान रैंकिंग प्रदान की गई, मतलब तीसरा रैंकिंग दी गई है और 2020 में इसे छठा स्थान दिया गया था और 2019 में इसे बारहवां स्थान दिया गया था। उसके बाद है ग्रेटर हैदराबाद, इसे इस बार तेरहवां स्थान दिया गया है, ठीक है, और इसका पहले इसे जो 2020 में इसे पैंसठवां स्थान दिया गया था और 2019 में इसे आपके पैंतीसवां स्थान दिया गया था। उसके बाद है बेंगलुरु मेट्रोपॉलिटन, इसे इस बार अट्ठाईसवां स्थान दिया गया है और इसका पहले इसमें इसे सैंतीस स्थान दिया गया था। सैंतीसवां स्थान जो आपके 2020 में इसे जो है सैंतीसवां स्थान दिया गया था। उसके बाद है ग्रेटर मुंबई, इसे इस बार जो है सैंतीसवां स्थान प्रदान किया गया है और 2020 में इसे आपके पैंतीसवां स्थान मिला था, मतलब कि जो दो अंक है, दो अंक की इसमें गिरावट आया है। और जो चेन्नई है, चेन्नई को इस बार आपको मिला है तैंतालीसवां स्थान और आपके 2020 में इसे पैंतालीसवां स्थान मिला था। ये दो अंकों का आपके मतलब दो स्थानों का सुधार किया है। उसके बाद यहाँ पर देख लीजिए Indore जो है कचरों से मोटी कमाई और गंदे पानी का दोबारा इस्तेमाल करता है, ठीक है, जो पहला स्थान आपको मिला है Indore को। उसके बाद यहाँ पर देख लेना है कि जो वाराणसी को है स्वच्छ गंगा शहर, स्वच्छ गंगा शहर की श्रेणी में आपके प्रथम स्थान मिला है। इसका मतलब क्या है कि जो गंगा के किनारे जो भी शहर बसा हुआ है, ठीक है, जो भी आपके शहर गंगा किनारे बसा हुआ है उसमें पहला स्थान किसे मिला है? तो आपके मिलता है वाराणसी को, ठीक है, वाराणसी को मिलता है जो प्रधानमंत्री का संसदीय क्षेत्र है। दूसरा स्थान मिलता है मुंगेर को, तीसरा Patna को, चौथा आपके हाजीपुर को मिलता है। ये बिहार का आपके बात है, ठीक है, तो इसे भी नोट कर लीजिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। पहला किसे मिला? वाराणसी को, और जो दूसरा आपके मिलता है मुंगेर को, तीसरा Patna को, चौथा आपके हाजीपुर को मिलता है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर लिखा गया है कि छत्तीसगढ़ को जो है भारत का सबसे स्वच्छ राज्य माना गया है। तो आपको नोट कर लेना है कि छत्तीसगढ़ को राज्यों जो राज्य की कैटेगरी है उसमें सबसे स्वच्छ सबसे स्वच्छ राज्य का पुरस्कार किसे दिया गया है? तो छत्तीसगढ़ राज्य को दिया गया है। और आपको याद रखना है तीसरा बार लगातार दिया गया है, लगातार तीसरा बार छत्तीसगढ़ को जो है पहला स्थान दिया गया है राज्यों की कैटेगरी में।
उसके बाद यहाँ पर देख लीजिए कि जो एक से तीन लाख पॉपुलेशन की आबादी में जो है पहला स्थान किसे मिला है, तो दिल्ली म्यूनिसिपल काउंसिल को पहला स्थान मिलता है। जबकि इसमें आपको याद रखना है कि जो मीडियम साइज की जो सिटी है, जो मीडियम साइज की सिटी है जिसकी आबादी तीन से दस लाख है, उसमें पहला स्थान किसे मिलता है, तो नोएडा को पहला स्थान मिलता है। किसे मिलता है? नोएडा को पहला स्थान मिलता है। जबकि जिसकी आबादी एक लाख से चालीस सॉरी दस लाख से चालीस लाख जिसकी आबादी है उसमें पहला स्थान किसे मिलता है, तो नवी मुंबई को इसमें पहला स्थान मिलता है। तो स्वच्छ भारत सर्वेक्षण से संबंधित जितना भी इंपॉर्टेंट पॉइंट थे सारे पॉइंट को इस वीडियो में कवर कर लिया गया है। आपको वीडियो कैसा लगा कमेंट करके आप लोग जरूर बताइएगा। Thank you.